नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है डीएवी पब्लिक स्कूल से आई हुई है। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी की अपडेट रोज़ाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं pgt के लिए जो पोस्ट है वो English, mathematics, physics, chemistry, biology, computer science, account and business study, economics, physical education, इसके अलावा history, political science, sociology, geography और साइकोलॉजी की वैकेंसी है। tgt में देख सकते हैं जो पोस्ट है वो English, Odia, Hindi, Sanskrit, mathematics, science, social science, physical education और कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है। prt में English, Odia, Hindi, mathematics, general science, social science, history, geography, computer science और फिजिकल एजुकेशन टीचर की आवश्यकता है दोस्तों। इसके अलावा नॉन टीचिंग में यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पोस्ट है वो लाइब्रेरियन की है। इसके अलावा जो है यहाँ पे प्री primary teacher लेडीज़ सिर्फ अप्लाई करेंगे, काउंसलर लेडीज़ अप्लाई करेंगे। इसके अलावा library assistant, LDC, LDC account, LDC receptionist ladies only, LDC DEO के लिए वैकेंसी है दोस्तों। अब अन्य हम देख लेते हैं जो सैलरी है यहाँ पे आप देख सकते हैं अदर पोस्ट ऑन सैलरी जो आपको दी जाएगी कंसोलिडेटेड सैलरी, वो music teacher, art and craft teacher, dance teacher, yoga teacher, special educator, A T Atal tinkering lab assistant, computer lab assistant, smart class, इसके अलावा स्टाफ नर्स, हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी है। इसके अलावा other post in consolidated salary to be appointed through outsourcing agency, driver, gardener, ये जो है वो एजेंसी के थ्रू इनका recruitment होगा। इसके अलावा क्वालिफिकेशन आप देख लेते हैं, जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है यहाँ पे आप देख लें, जनरल जो क्राइटेरिया है वो भी मैं आपको वन बाय वन सारा बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले हम pgt की क्वालिफिकेशन देखते हैं। pgt में post graduation concern subject 50% marks with BEd आपका होना चाहिए। इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन के लिए आपका एमपीएड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस में आपका एमसीए विथ बीएड डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर आपकी जानकारी और इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए दोस्तों। इसके अलावा tgt में आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन या PG concern subject 50% marks with BEd और जो है सीटेट आपका पेपर टू या फिर ओटेट पास होनी चाहिए दोस्तों। फिजिकल एजुकेशन में बीपीएड वाले अप्लाई करेंगे। कंप्यूटर साइंस में बीएड ज़रूरी है और सीटेट या फिर ओटेट पास होनी ज़रूरी है। इसमें भी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए और कंप्यूटर की नॉलेज। प्राइमरी में जो है यहाँ पे आपका Graduation concern subject 50 percent marks with BEd और सीटेट या ओटेट पेपर वन होनी चाहिए। prt में भी बीपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस में बीटेक बीसीए है विथ बीएड आपका है और सीटेट या ओटेट तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। अदर में आप देख सकते हैं प्री primary teacher लेडीज़ के लिए intermediate 50 percent marks with diploma आपका डीएलएड या D C D E C E D है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा प्रेफरेंस दिया जाएगा हैविंग आपका graduation English, Odia, Hindi, Sanskrit, math, physical education, botany, zoology, history, geography, political science with BEd degree है तो बीएड वाले भी एनटीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए। काउंसलर में आपका साइकोलॉजी से 50 परसेंट मार्क्स ग्रेजुएशन है और डिप्लोमा आपका काउंसलिंग में तो अप्लाई कर सकते हैं। म्यूजिक टीचर में ग्रेजुएशन आपका पीजी म्यूजिक से है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इंग्लिश आपकी अच्छी और कंप्यूटर की नॉलेज आपकी होनी चाहिए दोस्तों। डांस टीचर में डांस से आपका डिग्री या डिप्लोमा है तो अप्लाई कर सकते हैं। योगा टीचर में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका ग्रेजुएशन और डिप्लोमा योगा से है तो अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए दोस्तों। स्पेशल एडुकेटर में आपका बीएड स्पेशल एजुकेशन या डिप्लोमा भी है तो अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरियन बिलीव वाले अप्लाई करेंगे। इसके अलावा जो है यहाँ पे लाइब्रेरी असिस्टेंट में भी आपका जो है देख सकते हैं graduation degree diploma library science है तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं एलडीसी की वैकेंसी है। एलडीसी में ग्रेजुएशन डिग्री इन कॉमर्स और कंप्यूटर की नॉलेज है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा टाइपिंग स्पीड एलडीसी इस्टेब्लिशमेंट के लिए थर्टी वर्ड पर मिनट है। इंग्लिश, उड़िया, हिंदी की तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख लें हॉस्टल वार्डन की हम देख सकते हैं जिसमें आपका ग्रेजुएशन है और आपका एक्सपीरियंस है हॉस्टल मैनेजमेंट का तो आपको जो है अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे सैलरी हम देख सकते हैं कैसे आपको दी जाएगी। जो सैलरी है वो DVC CMC state scale six pay commission के अनुसार दी जाएगी। pgt का बेसिक जो है सोलह हज़ार आठ सौ नब्बे और पे बैंड जो है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे अड़तालीस सौ विथ डीए आपको दी जाएगी दोस्तों। School having six pay commission scale state commission में आपको जो है सोलह हज़ार छः सौ नब्बे और नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे आपका छियालीस सौ प्लस डीए दी जाएगी। tgt में जो आपका है चौदह हज़ार आठ सौ तीस रुपये, इसमें भी पे बैंड नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे छियालीस सौ का दी जाएगी। prt में ग्रेड पे आपको बयालीस सौ रुपये की दी जाएगी दोस्तों। इसके अलावा जो है लाइब्रेरियन में आप तेरह हज़ार पाँच सौ, इसके अलावा पे बैंड तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे बयालीस सौ का दी दिया जाएगा। इसके अलावा इधर आप देख सकते हैं जो स्टेट लेवल की स्कूल है उसके लिए इधर की सैलरी है। pgt में यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रॉक्स जो सैलरी आपको दी जाएगी सैंतालीस हज़ार सात सौ in level eight pay matrix with DA, DA आपका अलग से दिया जाएगा। और जो है स्टेट लेवल में चौवालीस हज़ार नौ सौ, tgt में भी चौवालीस हज़ार नौ सौ प्लस डीए, पैंतीस हज़ार चार सौ प्लस डीए और prt में चौ पैंतीस हज़ार चार सौ प्लस डीए और तेईस हज़ार छः सौ प्लस डीए, लाइब्रेरियन में पैंतीस हज़ार चार सौ प्लस डीए और इसमें जो है स्टेट लेवल में पैंतीस हज़ार चार सौ प्लस डीए आपको दी जाएगी दोस्तों।
इसके अलावा कंडीशन आप देख सकते हैं, ओपनिंग जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो पाँच पाँच दो हज़ार तेईस से आपको अप्लाई करना है तीन बजे से। Last date of complete of online registration जो है बीस पाँच दो हज़ार तेईस पाँच बजे तक कर देनी है। Last date of payment online जो है बीस पाँच दो हज़ार तेईस तक शाम पाँच बजे तक अप्लाई कर देनी है दोस्तों। अप्लाई आप कैसे करना है, अप्लाई आपको ऑनलाइन माध्यम से करना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आप मुझे कमेंट कर देना, मैं प्रोवाइड करा दूंगा दोस्तों। एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होगा वो तेईस पाँच दो हज़ार तेईस से पच्चीस पाँच दो हज़ार तेईस तक होगा। जो एग्ज़ाम का टेंटेटिव डेट है वो छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस से उनतीस पाँच दो हज़ार तेईस तक होगा। इसके अलावा जो है CBT marks tentative date of personal interview short listed candidate को जो है एक छः से सात छः दो हज़ार तेईस तक होगा और रजिस्टर मेल के माध्यम से आपको सूचना दी दे दी जाएगी। नॉन टीचिंग का दो सात दो हज़ार तेईस से नौ सात दो हज़ार तेईस इसकी भी सूचना मेल के माध्यम से दी जाएगी। सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन और कंप्यूटर स्किल जो है one day of personal interview आपका लिया लिया जाएगा दोस्तों। Certificate verification of short listed candidate will be made eight thirty M on the day of personal interview के दिन ही सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन हो जाएगा। एज आपका एक पाँच दो हज़ार तेईस से गणना की जाएगी। एज यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो है ट्वेंटी थर्टी टू ईयर आपका फोर्टी ईयर होना चाहिए वार्डन ड्राइवर के लिए और ऑल अदर पोस्ट के लिए थर्टी टू ईयर बिलो होनी चाहिए दोस्तों। इक्कीस से ऊपर और बत्तीस से नीचे आपकी एज होनी चाहिए। और सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह का है। Marks in computer based test होगा। पार्ट थ्री जो है आपका सब्जेक्ट कंसर्न होगा। Career marks, date of birth with older candidate place higher आपका इस बेसिस पे होगा दोस्तों। इसके अलावा सिलेबस के बारे में मैं जानकारी दे देता हूँ। जो ऑनलाइन क्वेश्चन पेपर होगा यहाँ आप देख सकते हैं, एमसीक्यू होगा, इंग्लिश ओनली इंग्लिश में होगा। इसके अलावा जो उड़िया, हिंदी, संस्कृत के लिए उनका रिस्पेक्टिव लैंग्वेज में होगा। नब्बे मिनट आपको टाइम दिया जाएगा। इस टाइम के अंदर आपका जो है एग्ज़ाम आपको दे देना है दोस्तों। जो एग्ज़ाम सिटी है यहाँ पे आप देख सकते हैं अंगुल, बालासोर, बहरमपुर, भुवनेश्वर, कटक, राउरकेला और संबलपुर में होगा। ये डीएवी उड़ीसा की वैकेंसी है दोस्तों। एग्जामिनेशन सेंटर में बता दे बता चुका हूँ। अन्य डिटेल मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। जब आप सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के लिए जाएंगे तो आईडी कार्ड भी अपना ले करके, ओरिजिनल ले करके आपको जाना है दोस्तों। साथ ही साथ एडमिट कार्ड भी आपको ले करके जाना है। इसके इसके बिना आपको जो है एंट्री नहीं दी जाएगी। जो अप्लाई करना है उसके लिए जो वेबसाइट है यहाँ देख सकते हैं W W W dot D A V C S P dot O R G या फिर W W dot D A V unit eight dot O R G या W W dot D A V P K T dot O R G dot in या फिर W W W dot D A V R K L dot O R G या फिर D A V Kalinga dot O R G पर जा कर के आप ऑनलाइन माध्यम से इसको अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। मैं आपको सिलेबस दिखा दे रहा हूँ।
तो यहाँ पे देख लें जो स्कीम ऑफ एग्जाम है, each question will be carry one mark, there will be negative marking zero point two five होगा रॉन्ग आंसर पे। पार्ट वन में जनरल इंग्लिश और aptitude ten multiple choice question, part two में जो है ten multiple choice question in teaching pedagogy और मेथडोलॉजी, पार्ट थ्री में जो है आपका सिक्सटी क्वेश्चन होगा, ये आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं कैरियर आपका ट्वेंटी मार्क्स, सीबीटी फोर्टी और इंटरव्यू फोर्टी मार्क्स का होगा। सिलेबस देख लें, pgt का आपका eleven twelve CBSE syllabus है, tgt six to ten NCERT syllabus, prt three to five NCT NCERT syllabus से आपका क्वेश्चन आएगा दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं नॉन टीचिंग का भी सेम है दोस्तों, आपका 120 मिनट दिया जाएगा, 80 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, एक मार्क्स का 0.2 मार्क्स आपके कटेंगे रॉन्ग आंसर पे, और career 20, CBT 40, skill test 10 और इंटरव्यू 30। ये कैरियर मीन्स आपका एक्सपीरियंस बेसिस है तो आपका 20 मार्क्स दिया जाएगा दोस्तों। इसके अलावा there shall be no CBT for post of driver और गार्डनर के जो है कोई भी इंटरव्यू नहीं होगी दोस्तों। अब अन्य डिटेल हम देख लें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आई हुई है regional director DAV institution Orissa Chandrasekharpur Bhubaneswar से आई हुई है और 2023 ये 4/5/2023 की एडवर्टीजमेंट है। और इसका जो डेट है यहाँ पे मैं पहले बता चुका हूँ, 5/5 से जो है 20/5/2023 तक आपको ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर देना है। लास्ट डेट इसका 20/5/2023 है दोस्तों। स्कूल यहाँ पे देख सकते हैं, जो सारा स्कूल है वन बाय वन, आप वीडियो स्लो या पॉज करके देख सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट अंगुल, बलंगीर, बालासोर, भद्रक, कटक, इसके अलावा धैनीकनल, गंजम, जगदीशनपुर, जाजपुर, जादूगोडा, कालाहांडी, किंजोर और कोरडाहा, नयागढ़, पुरी, संबलपुर और सुंदरगढ़, इन सब डिस्ट्रिक्ट के जितने भी डीएवी स्कूल है सारे से वैकेंसी आई हुई है। तो अच्छी वैकेंसी आप फिल करिए। कोई डाउट या कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।